हेलो फ्रेंज आप सभी का स्वागत थे स्टाडी फाउंडेशन य्टूब चनल पे इस वीडियो में डिसकस करेंगे 30 जनुवरी का असमका डेली बेस MCQ करेंट फैर्स इस वीडियो का पीडियेफ आप सभी को टेलीग्राम ग्रूप में मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रूप क सब्सक्राइब इसके बाद नेक्स समलोग इंडियास का डिडिपी डिसकस कर लेते हैं 2016 से लेके 2022 तक इंडिया का डिडिपी 2016 सतरह में था 8.3% 2017-18 में था 7% 2018-19 में था 6.1% 2019-20 में था 4.2% 2021-22 में था 11% होगा यानि एस्पेक्टेड है 2021-22 के लिए 2022-23 के लिए एस्पेक्टेड यहां पे है 6.8% ठीक इसके बाद नेक्स कोस ने on which day anti-leprosy day is being observed anti-leprosy day कब मना जाता है 30 जनवरी को तो इस कोशन का सही एंसर हो जाएगा option number C इसके बार में और भी discuss कर लेते हैं 30 जनवरी 2021 दा माटरी डॉम डे अप महात्मा गांधी फादर अब दे नेशन is observed throughout the country every year as anti-leprosy day as mahatma गांधी try to remove the social stigma attached to leprosy this year anti-leprosy day is being observed as a sparse leprosy awareness campaign all over India as tribute to the father of the nation from 30 January to 13 February 2021 ठीके तो इसके बाद नेशकोस ने which of the following company became first telecom service provider in India to successfully demonstrate 5G service उसका नमे भारती है यह तेल तो इस कोशन का सही एंसर है option number B इसके बाद नेशकोस ने according to Tata Trust report released in January 2021 which state in India is best state in justice delivery system उसका नामे माराश्टरा तो इस कोशन का सही एंसर हो जाएगा option number A सबसे खराब जो है justice delivery system किसका है कौन सा इस्टेट का उसका नामे उत्तर परदेश माराश्टर केप्टिल मॉंबई है यहां का जो गोबर्नर है उनका नामे भागा सिंग कोसियारी यहां का चीप मिनिश्टर का नामे उदव ठाकरे इसके बाद नेशकोस ने what is the rank of India in latest COVID-19 response index 2021 तो इसमें इंडिया करें कितना है 86 है तो इस question का सई एंसर हो जाएगा option number D इसमें top position पे कौन कौन सा country है उसका नामे निव जिलेंड भियतनाम और ताइवान इसमें top position पे है इसके बाद next question ने recently in which state India's first leather park is going to establish उस इस्टिट का नामे उत्तर परदेश तो इस question का सई एंसर हो जाएगा option number A इसके बाद next समलोग कल का question number D का answer discuss कर लेते हैं तो सबसे पहला question का सई एंसर है option number A next question का सई एंसर है option number D आज का question दे का question 2 है इसका सई एंसर आप सभी को comment करके बतना है इस वीडियो का PDF आप सभी को telegram group में मिल जाएगा telegram group का link आप सभी को description box मिलेगा तो आज का वीडियो में इतने ही रहेगा thank you so much